Good morning students, BSc part first paper third developmental biology में अभी तक हमने ऊजेनेसिस तक पढ़ा था, ऊजेनेसिस के बारे में स्टडी किया था, अंडजनन। आज के लेक्चर में हम ऊजेनेसिस के अंदर ही टाइप ऑफ एग मेम्ब्रेन को स्टडी करेंगे। सबसे पहले हम जानते हैं कि ऊजेनेसिस के बाद जो एग का फॉर्मेशन होता है इन अलग-अलग एनिमल्स में अलग-अलग प्रकार से होता है। उसके अमाउंट ऑफ योक की के बेसिस पे हम इसको क्लासिफाई करते हैं, कभी उसके परिमाप के बेसिस पे उसे क्लासिफाई करते हैं। तो सबसे पहले हम क्लासिफिकेशन ऑफ एग पढ़ते हैं और इसके अंदर पहला जो, जो क्लासिफिकेशन है एग का वो amount of yolk means the पीतक की मात्रा के आधार पे इसका क्लासिफिकेशन करते हैं। तो इस अमाउंट ऑफ योक के बेसिस पे हमने इसे चार भागों में बांटा है। Alecithal egg means the means the अपित्तकी अंडाणु, माइक्रोलेसिथल एग का मतलब होता है सूक्ष्म पित्त की अंडाणु, मीजोलेसिथल एग का मतलब होता है मध्य पित्त की अंडाणु और मैक्रोलेसिथल एग का मतलब होता है अति पित्त की अंडाणु। तो एलेसिथल एग के मतलब होता है ए, ए मीन्स होता है एब्सेंट, जिसके अंदर योक की मात्रा नहीं होती या बहुत कम पाई जाती है, वह एलेसिथल एग कहलाते हैं, जो कि यूथीरियन एंड मैमल्स के अंदर पाया जाता है। माइक्रोलेसिथल एग मीन्स जैसे नाम से पता चल रहा है माइक्रो सूक्ष्म, और इसके अंदर जो अमाउंट ऑफ योक है वो बहुत ही कम मात्रा में पाया जाता है और इसीलिए ये जो, अ, इस प्रकार के जो एग हैं वो एम्फिऑक्सिस और ट्यूनिकेट्स के अंदर पाए जाते हैं। मीजोलेसिथल एग जो कि हम कहते हैं मध्य पीति के अंडाणु, इसके अंदर अमाउंट जो है मॉडरेट अमाउंट में प्रेजेंट होता है, ना ज्यादा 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 और ना ज्यादा कम। तो इस इन जो एग्स हैं इनको हम मीसोलेसिथल एग कहते हैं, जो पेट्रोमाइजोन, फुफ्फुस मीन्स और एम्फीबियंस के अंदर पाए जाते हैं। मैक्रोलेसिथल एग जिसमें जिसमें योक की मात्रा बहुत अधिक होती है, इसको मेगालेसिथल और पॉलीलेसिथल एग भी कहते हैं, जो कि प्रोटीन जो एग लेइंग एनिमल्स के अंदर पाया जाता है। इस तरह से इस डायग्राम में देखते हैं कि ये अमाउंट ऑफ योक है बहुत ही कम है, ये माइक्रोलेसिथल एग है, इसके अंदर इसके अंदर बहुत ही सूक्ष्म मात्रा में पाया जा रहा है। इसके अंदर योक जो है वो येलो पोर्शन में दिखाया हुआ है और इसमें ये अधिक मात्रा में दिखाया गया है। इसी बेस इसी प्रकार से हम एग का classification on the distribution of yolk करते हैं कि योक किस तरह से उस, उस एग के अंदर डिस्ट्रीब्यूटेड है। तो सबसे पहले इसके अंदर आता है आइसोलेसिथल और होमोलेसिथल एग। इसका होता है इसमें समपित्तकी अंडाणु, इसको कहते हैं समपित्तकी अंडाणु। इसके अंदर अगर हम देखें कि जो लिटिल अमाउंट का योक प्रेजेंट है वो एक तरह से एक यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड है, आइसोलेसिथल यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड योक है, जो कि एकाइनोडर्म्स, एम्फीबियंस और मैमल्स के अंदर पाया जाता है। दूसरे प्रकार का एग होता है टीलोलेसिथल एग, जो कि हम जो हम कहते हैं इसके अंदर गोलार्ध पीतकी अंडाणु। और ये जो है इसके अंदर अगर देखें तो मॉडरेट और लार्ज अमाउंट का योग पाया जाता है और इसके और जो योग है वो नॉट यूनिफॉर्म होता है। इस बेसिस पे इस बेसिस पे नॉट यूनिफॉर्म बेसिस पे इसको हमने तीन भागों में बांटा है, स्लाइटली टीलोलेसिथल, मॉडरेट टीलोलेसिथल और extremely telolecithal egg. Highly slightly telolecithal egg का मतलब होता है कि योग जो है वो एक uh, एक पोल की तरफ आ जाता है या कंसंट्रेट हो जाता है, एक पोल की तरफ वो डिस्ट्रीब्यूट होता है। और इसके अंदर इस ये स्मॉल अमाउंट ऑफ योग जो है वो अनइवनली डिस्ट्रीब्यूटेड होता है। Vegetal pole has the highest concentration and the animal pole has the lower concentration, जैसा कि इसके अंदर दिखाया गया है। This is the animal pole और ये जो है ये इसका वेजिटल पोल होता है। तो वेजिटल पोल की तरफ ज्यादा कंसंट्रेशन हो वैसे एग जो है टीलोलेसिथल एग कहलाते हैं। मॉडरेट मॉडरेटली टीलोलेसिथल हाई कंसंट्रेशन की वजह से इसके अंदर योग जो है वेजिटल हेमिस्फेयर की तरफ आ जाता है और मोर टुवर्ड्स हो जाता है एनिमल हेमिस्फेयर के, जैसे कि एम्फीबियंस एग्स के अंदर पाया जाता है। एक्सट्रीमली टीलोलेसिथल एग, इसके अंदर दो पोल और वो भी एनिमल पोल की तरफ उसके अंदर योग की मात्रा नेग्लिजिबल होती है, जो कि एवियन और रेप्टाइल्स एग्स के अंदर पाया जाता है। इसके बाद आते हैं तीसरे प्रकार का, ये कहलाते हैं सेंट्रोलेसिथल एग। सेंट्रोलेसिथल एग के अंदर अगर हम देखें इसको तो केंद्र पीतकी अंडाणु कहलाते हैं ये हिंदी में। और इसके अंदर ये जो योग की मात्रा है वो सेंटर में आके जमा हो जाती है, जो कि जनरली ऑर्थोपोड्स और सीलेंट्रेट्स के अंदर पाया जाता है। इनके अंदर जो एग है वो सेंटर, जो एग है वो इलोंगेटेड प्रकार का होता है और यहाँ पे ये बीच में जाके सेंटर में जाके ये योग योग जो है जमा हो जाता है। इसके चारों तरफ ये नीले आकार का जो है ये साइटोप्लाज्म होता है। तो इस प्रकार का एग जो है वो सेंट्रोलेसिथल एग कहलाया जाता है और ज्यादातर इंसेक्ट्स के अंदर पाया जाता है। मोजाइक और रेगुलेटरी एग्स, इसके अंदर ये दो प्रकार के एग जो हैं वो इनकी स्टडी करते हैं। और ये जो एग हैं ये मोज़ाइक एग, पहला इसके अंदर जो मोज़ाइक एग है उसका मतलब होता है कि जो, जो पोर्शन है एग के, एग के साइटोप्लाज्म है वो डी प्री डिटरमाइंड होते हैं, मतलब पहले से ही उनमें बनने, बनने वाले अंगों की क्षमता उसके अंदर डिस्ट्रीब्यूट होती है। इसके अंदर सारे एग के अंदर स्मॉल पोर्शन जो है वो के अंदर से अगर हम एक पोर्शन को अलग कर दें तो वो डिफेक्टिव एम्ब्रियो का निर्माण करेगी। तो इसके अंदर हर सेल रिस्पॉन्सिबल होता है कोई ना कोई अंग बनाने के लिए, तो इसीलिए इसको हम जो कि मोज़ाइक एग कहते हैं, जो कि एनलिड, मोलस्कॉन और एसिडियंस में पाया जाता है। जैसे कि अगर इस, इस डायग्राम को देखें तो this is the zygote जो एग है, या एग है, और इसके अंदर अगर हम इस पोर्शन आधे पोर्शन को इसको अगर हम निकाल दें तो इससे बनने वाला जो एम्ब्रियो है वो आधा ही बनेगा। तो मोज़ाइक है, इसके अंदर हर सेल रिस्पॉन्सिबल होता है उसके अंगों को बनाने के लिए। जबकि रेगुलेटरी एग जो होता है उसके अंदर, उसके अंदर एग जो है किसी भी सेल से, सेल से पूर्ण, पूर्ण एम्ब्रियो का निर्माण हो सकता है। इसका मतलब स्मॉल पोर्शन अगर हम उस एग के अंदर से निकाल दें तो भी पूरा एम्ब्रियो जो है वो नॉर्मल बनेगा। इसके, इस, इन, इन तरह के, इन तरह के जो एग्स हैं वो रेगुलेटरी एग्स कहलाते हैं। This types of egg in which the future development potential is are not pre determined is known as the regulatory और इनडिटर्मिनेट एग। इसके बाद आते हैं हम shell. On the basis of shell हम एग को दो भागों में बांटते हैं। पहला है क्लियोइडिक एग और दूसरा है नॉन क्लियोइडिक एग। इसके ये अगर इनको हम समझें तो एग जिनके अंदर thick hard outer most layer present होती है, हार्ड, जो हार्ड शेल है वो परमिएबल होता है गैसेस के लिए। Yolk, salt and water is present in large amount in cleoidic egg. और ये क्लियोडिक एग्स होते हैं ये टेरिस्ट्रियल एडेप्टेशंस में पाए जाते हैं, जैसे कि birds, reptile, protherian mammals and insect. और नॉन क्लियोडिक एग्स जो होते हैं वो ज़्यादातर उन एनिमल्स के अंदर पाते, पाए जाते हैं जो अपने अंडे वाटर के अंदर देते हैं। एग मेम्ब्रेन्स जो होती हैं उनकी सॉफ्ट होती हैं और विविपेरस एनिमल्स के अंदर ये जनरली, जो कि पानी में अपने अंडे देते हैं उनके अंदर पाया जाता है। इसके बाद हम आते हैं एन एनवेलप्स और मेम्ब्रेन। इनको एन एनवेलप क्यों कहते हैं ये बताया जाएगा। इसके अंदर जो मेम्ब्रेन्स हैं, कवरिंग है, that is called as an Egg envelopes which are present outside a plas uh, outside to the plasma membrane of the oocyte or ovum is known as the egg membrane. Is now instead of membrane envelope uh, term is used. Envelope containing oocyte or ovum is called a egg. इसके अंदर एग के अंदर चारों तरफ जो उसकी मेम्ब्रेन होती है, जो कि प्रोटेक्टेड मेम्ब्रेन होती है एक तरह से उस एम्ब्रियो के लिए, these, uh, these membranes are called as the egg membrane, जो कि प्लाज्मा मेम्ब्रेन के ऊपर पाई जाती हैं, इसीलिए इनको एन एनवेलप, एग एनवेलप्स कहते हैं। इसके, इस एग एनवेलप को अगर हम, अ, उनके ओरिजिन के बेसिस पे हमने इसको तीन टाइप में डिवाइड किया है। पहला है प्राइमरी एग, एग मेम्ब्रेन, दूसरा सेकेंडरी एग मेम्ब्रेन और third is tertiary egg membrane. Primary egg membrane जो होती हैं वो they are secreted by the eggs, eggs से सिक्रेट होती हैं, जो कि होती हैं विटलाइन मेम्ब्रेन। और ये जो विटलाइन मेम्ब्रेन होती है दो भागों में डिवाइड होती हैं, zona pellucida and zona reticulate. Secondary egg membrane जो होती है वो ओवरी से सिक्रेट होती है और ये कहलाती है कोरियन और, अ, जो कि कोरियन और इंसेक्ट्स के अंदर पाई जाती हैं। टर्शरी एग मेम्ब्रेन जो सिक्रीट होती है ओविडक्ट से और ये ज़्यादातर एग कोट होता है ऑफ the frog और albumin egg shell of the shell of hen. Hen के अंदर जो शेल मेम्ब्रेन पाई जाती है वो ओविडक्ट से रिलीज होती है। जिस तरह के हमने जाना एग एनवेलप जो है या एग मेम्ब्रेन जो है वो एग्स को प्रोटेक्ट करती हैं और ये जो एग मेम्ब्रेन्स हैं ये या तो फॉलिकल सेल्स जो हैं वो सिक्रीट करते हैं या एग की मेम्ब्रेन सिक्रीट करती है, एग साइटोप्लाज्म सिक्रीट करता है या ओविडक्ट जो है वो रिलीज करता है। तो primary, secondary and tertiary membrane में डिवाइड होती हैं। सबसे पहले हम, अ, बात करते हैं प्राइमरी मेम्ब्रेन्स की। ये प्राइमरी मेम्ब्रेन जो है वो सिक्रीट होती है एग साइटोप्लाज्म से, जो कि हम डिफरेंट एनिमल्स के अंदर डिफरेंट, अ, नाम से जानते हैं, जैसे कि प्लाज्मा मेम्ब्रेन। ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन है एग की जस्ट ऊपर वाली कवरिंग। इसके अंदर ये प्लाज्मा जो कि प्लाज्मा मेम्ब्रेन ऑफ सेल की जैसी ही होती है, किसी भी सेल की जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन है वैसी ही होती है। दूसरी आती है विटलाइन मेम्ब्रेन। ये जो विटलाइन मेम्ब्रेन है वो प्लाज्मा मेम्ब्रेन से जस्ट अटैच होती है, क्लोजली अटैच्ड होती है और वेरी बहुत ही पतली और ट्रांसपेरेंट होती है, जो कि बनती है म्यूकोपॉलीसेकेराइड और फाइब्रस प्रोटीन से। ये स्पेस जो, ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन और विटलाइन मेम्ब्रेन के बीच में जो स्पेस पाया जाता है उसे पेरीविटलाइन स्पेस कहते हैं, जो कि पेरीविटलाइन फ्लूइड से भरा हुआ होता है। तीसरा नंबर जो प्राइमरी मेम्ब्रेन होती है वो कोरियन होती है और ये जो प्राइमरी मेम्ब्रेन है लोअर कॉर्डेट्स के अंदर जैसे फिशेस के अंदर इनको हम इन इस प्राइमरी मेम्ब्रेन को कोरियन नाम से जानते हैं। जोना रेडिएटा ये जो है जनरली शार्क के अंदर प्राइमरी मेम्ब्रेन के रूप में पाई जाती है और ये जो आउटर मेम्ब्रेन है विटलाइन विटलाइन मेम्ब्रेन ही होती है जो कि an inner membrane of the radiating uh, appearance and hence is called the zona, zona radiata. The eggs of the teleost fishes are also covered by the zona radiata. इसके अंदर ये जो जोना रेडिएटा होता है इसी को जोना पेलुसिडा के नाम से भी जानते हैं। All animals eggs are surrounded by a membrane called the zona pellucida is also known as the zona radiata, क्योंकि दिस, uh, uh, इसका नाम इसलिए दिया गया क्योंकि ये स्ट्राइटेड अपीयरेंस जैसी दिखती है अंडर the microscope. इसके अंदर स्ट्राइटेड मसल्स जैसी स्ट्रक्चर्स दिखती हैं। The striations are due to the presence of the microvilli and microvilli is called as demo, uh, de, uh, desmosomes in this zone. The microvilli are produced by the surface of the egg and microvilli are produced by the follicle cells. So they are called as the zona pellucida. इसके बाद अब हम आते हैं second type of membrane, this is called as secondary membrane, जो कि दो प्रकार से हम जानते हैं, एक तो होती है कोरियन और दूसरी कोरोना रेडिएटा। ये जो सेकेंडरी मेम्ब्रेन्स हैं वो ओवरी से रिलीज होती हैं। फॉलिकल सेल्स जो होते हैं उन ओवरी के अंदर उनसे ये रिलीज होती है। These membranes are usually tough and impermeable and chorion is a common outer covering in the eggs of the insect, ascidian and cyclostomes. It is found outside the vitelline membrane के just means vitelline membrane is the primary membrane और उसके ऊपर ये सेकेंडरी मेम्ब्रेन की तरह पाई जाती है chorion. As the chorion is tough and impermeable, इसीलिए इसके अंदर छोटे-छोटे ओपनिंग पाई जाती हैं जिसे कहते हैं माइक्रोपाइल्स। ये जो हैं वो स्पर्म के एंटर होने के लिए हेल्प करते हैं। दूसरा आता है corona radiata, this is type of secondary membrane found in the mammalian egg and membrane is formed of the layer of follicle cells and these cells are radiating arranged around the zona pellucida. Next आता है थर्ड is tertiary membrane. ये टर्शरी मेम्ब्रेन जो है वो ओविडक्ट से रिलीज होती हैं या बनती हैं, जो कि जिनको हमने डिवाइड किया है वाइट, वाइट एल्ब्यूमिन। ये जो वाइट एल्ब्यूमिन है, हम एक आ, मुर्गी का अंडा सभी ने देखा है, उसके अंदर अगर हम उसे फोड़ के देखें तो उसके अंदर एक एल्ब्यूमिन, वाइट एल्ब्यूमिन पाया जाता है। और ये जो है आ, ये विटलाइन मेम्ब्रेन के जस्ट बाहर की तरफ प्रेजेंट होता है। इसके अंदर ये एल्ब्यूमिन भी तीन भागों में डिवाइड होता है, dense albumin, albumin, middle dense albumin and, and the less dense albumin. This, ये जो एल्ब्यूमिन है वो वाटर और प्रोटीन से बना हुआ होता है। इसके बाद आता है शेल मेम्ब्रेन। ये जो सेल मेम्ब्रेन है वो एल्ब्यूमिन, एल्ब्यूमिन के ऊपर के प्रेजेंट, की तरफ प्रेजेंट होता है और डबल मेम्ब्रेन होता है। और ये जो मेम्ब्रेन है ये क्लोजली अटैच होती हैं एक दूसरे से। यहाँ पे ये सेपरेट करती हैं in the air space of the blunt end of the egg. Blunt end जो एग की तरफ जो, जो पोर्शन होता है उसके अंदर एक स्पेस पाया जाता है, उससे ये दोनों, दोनों अलग होती हैं। This membrane is formed of keratin, ये केराटिन से बना होता है। थर्ड सब जानते हैं शेल जो हा-, जो कार्ब, कैल्शियम कार्बोनेट से बना होता है, वाइट या ब्राउन कलर में ये पाया जाता है और जनरली ये लैंड एनिमल्स के एग्स में पाया जाता है। इन एग के ऊपर एक पोरस, छेद, माइन्यूट पोर्स और छेद पाए जाते हैं जो कि एक एग के ऊपर सात हजार तक पाए जा सकते हैं। और इनके अंदर एक प्रोटीनस सब्सटेंस प्रेजेंट होता है कोलेजन, जिससे ये जुड़े हुए होते हैं। तो शेल जो है कैल्शियम कार्बोनेट से बनाता है और कैल्शियम कार्बोनेट जो है वो प्रोटीनस सब्जेक्ट से जुड़ा हुआ होता है, जिसे हम कहते हैं कोलेजन। कुछ एनिमल्स के अंदर टर्शरी मेम्ब्रेन जेली कोट के रूप में प्रेजेंट होती है जो कि एम्फीबियंस एग्स के अंदर पाई जाती हैं। ये एक जेलेटिनस कवरिंग होती है जिसे is called as jelly coat. कुछ एनिमल्स के अंदर ये जो टर्शरी मेम्ब्रेन है मरमेड पर्स के ऊपर, पर्स के जैसे पाई जाती है, जो कि एक, एक, एक तरह से सेल के ऊपर एक लॉन्ग ट्विस्टेड इलास्टिक फिलामेंट होता है जो कि एग्स के साथ अटैच होता है। और ये जो एग्स हैं वो किसी भी सी वीड्स के साथ अटैच हो जाती हैं, जैसे इन डॉग फिशेस के अंदर पाया जाता है। तो ये, अ, ये जो है टाइप्स ऑफ एग मेम्ब्रेन्स, इस, अ, अ, इस डायग्राम के अंदर अगर हम देखें तो एक ये एक, अ, टूटा हुआ एग है जिसके अंदर ये एग योक है, इसके अंदर थिक, अ, थिक एग वाइट है, थिन एग वाइट है। These are the outer and inner shell membrane, ये this is the cell. Thank you students. अगले लेक्चर, इसी के कंटिन्यूटी के लेक्चर में हम थर्ड, अ, पार्ट टू में हम इसके अंदर types of egg in different animals की स्टडी करेंगे। Thank you.